महात्मा बुला और किसान की समस्या सालों पहले गुंथा गाम में रहने वाला एक किसान काफी दुखी था वो अपनी जीवन की छोटी-छोटी परेशानियों को लेकर उदास रहता था और अपने दुख के बारे में लोगों को बताता फिरता था एक दिन उसे किसी ने सलाय दी कि तुम गौतम बुल्ध के पास चले जाओ वे तुम्हारी समस्याओं का कोई न कोई हल जरूर निकल देगे उस व्यक्ति की बात सुनते ही दूसरे दिन वो किसान सी यह महात्मा बुल्ध के पास पहुँच गया गौतम गुद्ध के पास पहुँचकर उन्हें प्रणाम करते हुए उसने बताया कि मैं एक किसान हूँ और मैं खेती करके जीवन्यापन करता हूँ मैं यहाँ अपनी समस्याओं का समाधान लेने के लिए आया हूँ दरस कई बार हमारी फसल अच्छी होती है तो कभी बिल्कुल भी नहीं होती इससे मैं बहुत परेशान हो जाता हूँ इतना कहने के बाद किसान ने आगे कहा कि मेरी पत्नी है और वो मुझसे बेहत प्रेम करती है पर कभी-कभी वो मुझे बहुत परेशान करती है उससे मैं तंग अग्या हूँ और कभी-कभी लगता है कि अगर वो मेरे जीवन में नहीं आती तो मैं कितने अच्छी से रहता इस तरह वह अपनी सारी परेशानिया महात्मा बुंध को सुनाता रहा और वो उसकी बाते सुनते रहे जब तक किसान बात कर रहा था तब तक गौतम बुंध एक शब भी नहीं बोले वो बस ध्यान से किसान की ही बाते सुन रहे थे परेशानी बताते हुए किसान बोलता है कि मेरा एक बच्चा भी है वो है तो काफी अच्छा पर कई बार मुझे परेशान करता है और मेरा कहना नहीं मानता उसके ऐसे व्यवाहार से मुझे लगता है कि वो मेरा बच्चा नहीं है ऐसा कहते हुए किसान अपनी सारी परेशानी को बताता गया इस तरह किसान ने अपने जीवन का सब कुछ, जो उसे सताता था और डुखी करता था, वो गौतम बुद्ध को बता दिया. अब किसान के पास उन्हें बताने के ये कुछ भी नहीं बचा और उसका मन काफी हलका हो गया. महात्मा बुद्ध से सब कुछ कहने के बाद वो उनसे अपनी परेशानियों के समाधान की उम्मीद लगाए बैख था. काफी देर तक गौतम बुद्ध के जवाब का इंतजार करने के बाद व्रेशप्र होकर किसान ने उची आवाज में महात्मा बुद्ध से पूछा, क्या आप मेरी समस्याओं को लेकर कुछ नहीं कहेंगे. तक गौतम बुद्ध बोले, मैं तुम्हारी किसी तरह से भी मदद नहीं कर सकता. किसान ने महात्मा बुद्ध से ऐसे जवाब के उम्मीद नहीं की थी. वो उनका जवाब सुनकर हैरान हो गया. उसे अपने कानों पर धरोसा नहीं हो रहा था. उसने भगवान बुद्ध से पूछा कि यह आप क्या बोल रहे हैं? क्या आप मेरी समस्याओं का समाधान नहीं कर सकते? मैंने सुना है कि आप सभी की समस्याओं का समाधान करते हैं, तो मेरी समस्याओं का क्यों नहीं करेंगे? महात्मा बुद्ध इस बात पर किसान से कहते हैं कि आपके जीवन में जित सुख दुख का सामना करना पड़ता है हम चाहे जितनी भी कोशिश कर ले लेकिन हमारे जीवन में सुख और दुख दोनों आएंगे ही आएंगे कई बार हमारे अपने हमें बेगाने लगने लगते हैं सभी का जीवन ऐसी समस्याओं से गिरा हुआ है जिसका कोई समाधान नहीं है अगर किसी के जीवन से एक समस्या जाती है तो दूसरी समस्या आ जाती है ऐसे में तुम एक समस्या का आज समाधान कर लोगे तो तुम ही कल दूसरी समस्या का सामना करना पड़ेगा यही जीवन का एक अटल सत्य है बुद्ध की बाते सुनकर किसान को गुस्सा आ जाता है और वो उन्हें बोलता है कि लोग आपको महात्मा कहते हैं मैंने लोगों से ये भी सुना है कि आप सब की परेशानी दूर करते हैं पर मेरी समस्या का निवारन करने के बजाया आप मुझे फिजूल की बाते बता रहे हैं मैं आपके पास बहुत उम्मीद लेकर आया था पर अब मुझे लग रहा है कि आपके पास मेरा आना वी अर्थ हुआ मैंने जो भी आपके बारे में सुना था वो सब जोट है महात्मा बुंध को इतना कहकर किसान वहां से जाने लगता है तब ही उससे भगवान बुंध कहते हैं कि तुने जो समस्याइं बताई है उनका मैं समाधा नहीं कर सकता पर मैं तुम्हारी दूसरी परेशानी का निवारन कर सकता हूँ बुंधा की बाते सुनकर किसान हैरान हो गया और बुंधा से कहता है कि मैंने जो समस्या बताई उसके अलावा मुझे कोई और समस्या नहीं है और है भी तो मुझे उसका ग्यान क्यों नहीं है बुंधा उंसे कहते हैं कि आपकी समस्या यह है कि आप नहीं चाहते हैं कि आपके जीवन में किसी तरह की समस्या हो खुद को किसी तरह की समस्या नहों यह सोच रखना ही दूसरे समस्याओं का कारण बनता है आपको यह स्वीकार कर लेना चाहिए कि हर व्यक्ति के जीवन में किसी न किसी तरह की समस्या होती है ये सोचना छोड़ दो कि आप इस दुनिया के सबसे दुखी इंसान हो आपको अपने आसपास के लोगों को देखना चाहिए क्योंकि बाकी लोग भी किसी न किसी चीज से परेशान और दुखी है जीवन में सुख और दुख आकर ही रहेंगे उसे कोई नहीं बदल सकता बस तुम्हें दोनों ही स्थिती में खुद को काभू में रखना होगा इससे दुख का असर तुम पर ज़्यादा नहीं होगा ऐसे में तुम्हें यह सोचना चोड़ना होगा कि तुम्हारे जीवन में समस्या न हो तब ही तुमहर समस्या का आसानी से सामना कर पाऊगे बुद्ध की बाते सुनकर किसान उनके पैरों पर गिर गया और उनसे माफी मानने लगा वो समझ चुका था कि महात्मा बुद्ध उससे क्या कहना चाह रहे हैं कहानी से सी, हमें अपनी छोटी छोटी परेशानियों के लिए किसी से शिकायत नहीं करनी चाहिए बल्कि उन परेशानियों का खुद से सामना करना चाहिए